जियो एटल और वी आई जैसे बड़ी कमपनियों को लगेगा एक बड़ा छटका एक बार फिर से इंटरनेट जगत में बीएस नल की चर्चा हुई शुरू रतन टाटा की टाटा टेलिकॉप, भारत सरकार की बीएस नल और एलन मस्क की स्टार लेक की बीच हुई एक अबूत पुर्वसाजी दाड़ी तो वही शोशल मीडिया में हैस्टेग जीयो बॉयकाट का चल रहा ट्रेंड जीयो के खिलाब कई मिम्स हुए वाइरल जबसे जीयो और एटल के रिचार्च महंगे हुए हैं इंटरनेट जगत में बीएस नल के दुबारे से चर्चा शुरू हो गई है इसे लेकर खुब ट्रेंड शल रहे हैं इसे के बीच टाटा और बीएस नल के डील की खबर सामनी आ रही है कि टाटा कंसल्टेंस सर्विस यानि टीसी एस भारत संचार निगम लिमिटेड यानि बीएस नल के बीच 15,000 करोड रुपे की डील हुई जिससे भारत में 4G नेटवर्क को चुस्त दुरूस किया जाएग साथी 5G नेटवर्क को लेकर जमीन तयार करने का काम किया जाएगा TCS के तरफ से भारत में डेटा सेंटर को बनाया जा रहा है टाटा भारत के करीब चार रीजन में डेटा सेंटर बना रहा है यह डेटा सेंटर भारत के फोर्जी इंफरास्ट्रक्चर को बनाने में मदद करेगा एक सोशल मीडिया यूजर्स ने All Ice on BSNL के पोश्टर के साथ ट्रेंड चला रहे है साथी बॉयकर्ट जीयो का ट्रेंड भी चल रहा है कई जगा पर तो ऐसे मिम्स भी वाइरल हो रहे हैं कि अमबानी के बेटी की शादी के खर्च बढ़ जाने के कारण वरिचार्च की कीमत बढ़ा कर आम लोगों से चंदा इकठा कर रहा है तो वहीं कई यूजर्स जीयो की सिम को बॉयकर्ट जीयो लिखकर पोश्ट कर रहे हैं इसी बीश आप सभी को बता दे कि एका भूत पूर्व साजिदारी में रतन टाटा के टाटा टेलिकॉम भारत सरकार की बीयस नल और एलन मस्के इस्टारलिंग भारत में इंटरनेट सेवाओं में करांती लाने के लिए एक साथ जुठ गई है तीनों ने कथे तोर पर देश भर में हाई स्पीड इंटेनेर एकसेस प्रदान करने के लिए स्टारलिंग स्पेसेक्स उग्रहों का उप्योग करने के लिए एक सौधे को अंतिम रुप दिया है इस साज़ेदारी से जीओ एर्टेल और वी आई जैसे बड़ी कमपनियों को एक बड़ा जटका लगने वाला है रिपोर्टों के मुताबि यह उधम अगस की सुर्वात में सुरू होने वाला है इसके अतिरेक नियामक बाधाय दूर हो गई है स्टार्लिंग को ट्राइब भारत सरकार से जीएम पी सीएस लाइसेंस प्राप्त हुआ है यह विकास दूर संचार छेत्रे में जीयों, एर्टेल और वोड़ाफन जैसे प्रमो कमपनियों के लिए एक बड़ी चुनौती बन सकती है इनने जी दूर संचार कमपनियों द्वारा हाल ही में की गई कीमतों में बरहुतरी ने कई उप्रोकताओं को अधिक के फायते विकल्पों के लिए बी एसनल पर स्विच करने के लिए प्रेरित किया है स्टारलिंग का अनुठा लाव उप्रहों के एक समूद्वारा प्रदान की गई इसके वाइड एरिया नेटवर कबरेज में नहीं थै जो किसी भी समय और कहीं भी कुशल और विश्वस्निया इंटरनेट कनेक्टिविटी का वादा करता है जो निकट भविशे में इंटरन सेवा बुजार की गति सिल्ता में संभावित बदलाव लाने का संकेत देती है इस खबर पर आपकी क्या प्रदिक्रिया है इसे आप हमारे साथ जरूर साजा करें